radheradhe दोस्तों, housie things में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने आपको ये ड्रेस बनाना बताया था। आज हम इसकी मैचिंग के कैप बनाना बताएंगे। उसके लिए हमने दस नंबर सिलाई ली है और सेम यही ऊन ली है। अब इसमें हम सात फंदे डालेंगे। फंदे हमें सादा ही डालने हैं इस तरह से। इसे बनाना बहुत इजी है और बिगनर्स इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। इसमें हमने सात फंदे डाल लिए हैं, ये देखिए। अब पहली सिलाई हम पूरी उल्टी बुनेंगे इस तरह से। पहली सिलाई हमने उल्टी बना ली है। अब दूसरी सिलाई में हम जाली बनाएंगे। तो पहला फंदा उतारेंगे इस तरह से। अब इसमें हम जाली बनाएंगे। तो धागा ऐसे अपने तरफ रखेंगे, अंदर तरफ, इसको ऐसे हम निकालेंगे ऐसे, और इसको इस तरह से बुनेंगे। एक जाली, फिर धागा ऐसे अपने तरफ किया, दूसरी जाली, फिर धागा अपने तरफ किया, तीसरी जाली, फिर धागा अपने तरफ किया, चौथी जाली, फिर धागा अपने तरफ किया, पांचवी जाली। और ये छठवां फंदा है, ये लास्ट फंदा, सातवां फंदा, इसको हम ऐसे सीधा बुनेंगे। अब उल्टी तरफ से पूरी सिलाई हमें उल्टी बनानी है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जाके क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। इस तरह से ये पूरी सिलाई हम कंप्लीट करेंगे। उल्टे तरफ से हमें हमेशा उल्टा ही बुनना है।
सिलाई हमने पूरी उल्टी बना ली है। अब इसके हम सीधे तरफ हैं, तो एक एक फंदा ये जाली का बढ़ गया है। बीच में पांच फंदे थे, अब ये दस फंदे हो गए हैं, और एक इधर का और एक इधर का, तो ये टोटल बारह फंदे हो गए हैं। अब हम पहला फंदा उतारेंगे इस तरह से, और इधर एक फंदा ये जाली का बढ़ गया है तो इसको हम ऐसे सीधा बुनेंगे। अब जाली आ गई है तो फिर से हम जाली बनाएंगे इस तरह से, और एक फंदा फिर से सीधा बुनेंगे, फिर जाली बनाएंगे। ये देखो समझ में आ जाता है, ये जाली आ गई है तो जाली बनाएंगे। फिर एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, जाली है तो फिर से जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर जाली, एक फंदा सीधा, फिर जाली, और लास्ट का फंदा हम ऐसे ही सीधा बुनेंगे। अब उल्टे तरफ से हम पूरी सिलाई उल्टी बुनेंगे, सीधे तरफ से एक एक फंदा बढ़ता जाएगा जाली का। पहला फंदा उतारेंगे और ये सभी फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे, सॉरी उल्टे बुनेंगे। उल्टी सिलाई हमें पूरी उल्टी बनानी है। सिलाई हमने पूरी कंप्लीट कर ली है। अब हम इसके सीधे तरफ है, इसमें हमने दो जाली बना ली है, तो इसमें दो जाली बन गई है। तो अब दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। पहला फंदा उतारेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब फिर से देखो जाली आ गई है तो जाली बनाएंगे, फिर से दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो। अब फिर से हम जाली बनाएंगे, फिर से दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो। अब हम फिर से जाली बनाएंगे, दो फंदे फिर से बुनेंगे, एक दो। अब हम फिर से जाली बनाएंगे, दो फंदे फिर से सीधे बुनेंगे, एक दो, और फिर से जाली बनाएंगे। लास्ट का फंदा हम सीधा बुनेंगे इस तरह से, और उल्टी सिलाई हम पूरी उल्टी बनाएंगे। पहला फंदा हम उतारेंगे, बीच के सभी फंदे उल्टे बुनेंगे और लास्ट का फंदा हम सीधा बुनेंगे। सिलाई हमने पूरी उल्टी बना ली है। अब हम इसके सीधे तरफ हैं, तो सीधे तरफ से अभी इसमें हमने तीन जाली बनाई है, तीन जाली बनाई है तो अब तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, क्योंकि एक जाली पे एक फंदा बढ़ जाता है। पहला फंदा उतारेंगे, और ये फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, तीन फंदे हमने सीधे बुने। अब ये जाली है तो जाली बनाएंगे, फिर से तीन फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, जाली है तो फिर से जाली बनाएंगे। तीन फंदे फिर से सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन और फिर से जाली बनाएंगे। तीन फंदे फिर से बुनेंगे। एक, दो, तीन और अब हम फिर से जाली बनाएंगे और ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो और तीन। हम फिर से जाली बनाएंगे। लास्ट का फंदा सीधा बुनेंगे इस तरह से। उल्टी सिलाई अब हम पूरी उल्टी बनाएंगे। पहला फंदा उतारना है, बीच के सभी फंदे हम उल्टे बुनेंगे। अभी ये बना के दिखाते हैं। हमने उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बना ली है। अब सीधे तरफ है, इसमें हमने चार जालियां बना ली हैं अभी तक। इधर से देखिए, एक, दो, तीन और एक ये चार, चार जाली बन गई हैं। अब हम पांचवी जाली बनाएंगे। पांच फंदों पे बनानी है और हमें ये पांच जाली बनानी है। तो पहला फंदा हम उतारेंगे, बीच के फंदे सीधे बुनेंगे, चार फंदे, एक, दो, तीन और चार, चार फंदे सीधे बुने। देखो ये जाली आ गई है तो फिर जाली बनाएंगे हम एक इस तरह से। अब चार फंदे हम फिर से सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बुने, जाली आ गई है तो जाली बनाएंगे। अब फिर से चार फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, जाली आ गई है तो फिर से जाली बनाएंगे। फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और चार, चार फंदे सीधे, जाली आ गई है तो फिर से जाली बनाएंगे। एक, दो, तीन और चार, चार फंदे सीधे, जाली आ गई है तो जाली बनाएंगे और लास्ट का फंदा हम सीधा बुनेंगे। इसमें हमने पांच जाली बना ली हैं। अब हमें इसमें कोई जाली नहीं बनानी है। उल्टे तरफ से पूरी सिलाई उल्टी बुनेंगे। अभी ये सिलाई हम बुन के दिखाते हैं।
सिलाई हमने पूरी उल्टी बना ली है। अब सीधे तरफ से पूरी सिलाई सीधी बनाएंगे। ऐसे ही हमें आगे और पीछे की सिलाई मिला के छः सिलाई बनानी है। अभी हम बुन के दिखाते हैं। तीन सीधे तरफ से सीधी और तीन उल्टे तरफ से उल्टी। अभी इसमें हम छः सिलाई बना के दिखाते हैं। उल्टे तरफ से उल्टा बुनेंगे और सीधे तरफ से सीधा। ये हमने इतना बना लिया है। अब हम इसके फंदे घटाएंगे तो दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे इस तरह से। एक जो फंदा आएगा उसे इसी में लेंगे और इन दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे। फिर जो फंदा आएगा उसे इसी में लेंगे और फिर इसे इसके साथ ऐसे बुनेंगे। इस तरह से हम ये पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे और ये सारे फंदे घटाएंगे। इसे हमने इतना बना लिया है, इसके फंदे हमने घटा दिए हैं। ये देखो इसमें जाली दिख रही है, पांच जाली बनाई है, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच पाँच जाली हैं और ये पांच लाइन में है, एक दो तीन चार और एक ये पांच। अब हम इसमें फंदे उठाएंगे। ये हमने छः और सात नंबर लड्डू गोपाल के लिए बना रहे हैं। अगर आप आठ के लिए बनाएं तो इसमें हमने सात फंदे लिए थे, आप आठ फंदे या नौ फंदे ले सकते हैं। इसमें हमने ये पांच जाली निकाली थी, एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदों पर, तो आप छः फंदों पर निकाल सकते हैं। अब इसमें हम फंदे उठाएंगे। फंदे हम ब्लू कलर की ऊन से उठाएंगे इस तरह से। हमें इसमें थर्टी टू बत्तीस फंदे उठाने हैं। इस तरह से हम इसमें थर्टी टू फंदे उठा लेंगे। इसमें हमने बत्तीस फंदे उठा लिए हैं। अब हम ये उल्टे तरफ से पूरी सिलाई उल्टी बुनेंगे। इस तरह से ये सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे। अभी ये सिलाई कंप्लीट करके दिखाते हैं।
सिलाई हमने पूरी उल्टी बना ली है। अब हम इसके सीधे तरफ हैं, तो सीधे तरफ से हम फिर से फंदे डबल करेंगे। पहला फंदा हम इस तरह से उतारेंगे और दूसरे फंदे पे हम ऐसे बीच के सभी फंदों पे हम जाली बनाएंगे। तो धागा ऐसे अपने तरफ करेंगे और इस तरह से हम इसे बुनेंगे। फिर से धागा ऐसे हम अपने तरफ करेंगे और इसे हम इस तरह से बुनेंगे। इसी तरह हमें ये बीच के सभी फंदों पे जाली बनानी है, जिससे जाली बन जाए और फंदे भी डबल हो जाए। अभी ये सिलाई कंप्लीट करके दिखाते हैं। हमने सभी फंदों पे फंदे बढ़ा लिए हैं। अब हम इसके उल्टे तरफ हैं, तो उल्टे तरफ से पूरी सिलाई हमें उल्टी बुननी है। पहला फंदा उतारेंगे और बीच के सभी फंदे हम ऐसे उल्टे उल्टे बुनेंगे। अभी ये सिलाई कंप्लीट करके दिखाते हैं। उल्टे तरफ से पूरी सिलाई उल्टी बना ली है। अब हम इसके सीधे तरफ हैं, तो सीधे तरफ से हम फंदे घटाएंगे। ऐसे दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे। जैसे हमने ऊपर घटाए थे उसी तरह हम ये फंदे भी घटाएंगे। दो फंदों को एक साथ बुना, फिर इसको इसके साथ लेके फिर इन दो फंदों को एक साथ बुना और फिर इसे इसके साथ लेके फिर इसको इसके साथ बुना। इस तरह से ये सारे फंदे हम घटा देंगे। अभी ये सब फंदे घटा के हम दिखाते हैं। इसके फंदे हमने घटा दिए हैं इस तरह से, और ये हमने धागा थोड़ा बड़ा ही काटा है। अब इसमें हम सिलाई लगाएंगे। इसको ऐसे उल्टा करेंगे और इधर हम सिलाई लगाएंगे इस तरह से। इधर इसमें हमने इतनी सिलाई लगाई है इधर तक। इसे अभी इधर ऊपर खुला रखा है। इसमें अब हम ये पॉम पॉम लगाएंगे ब्लू कलर का ऐसे। अब हम इधर भी सिलाई लगा देंगे। हमने सिलाई लगा दी है। ये धागा कट कर देंगे। अब हम इसको सीधा करेंगे इस तरह से। ये कैप हमारी बन गई है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.